एक फरवरी 2020 दिर्मला सीता रमन जी का आज तक का सबसे लंबा भाशन दो घंटे 40 मिनिट तब भी भाशन को बीच में अदूरा छोड़ा गया कुछ पॉइंट्स को बाद में प्रेस रिलीस के लिए रखा गया है देखते हैं इस बजट में क्या क्या चीज़ है नहीं क्या क् हाईलाइट्स रही, बजार ने क्यास के रिएक्शन दिए, शेर बजार ने इसको कैसे लिया, लोगों ने इस बजट को कैसे लिया इसको छर्चा करते हैं इसकी उपर दोस्तों कुछ टाइम पहले जाने की कोशिश करते हैं मैं कितने दिनों से लोगों कह रहा हूँ जिन दिनों Nifty 11,600, 700 के आसपास चल रही थी हमारा visualization बिलकुल ही clear था, बहुत simple था हम लोग option chain को देखते हैं, हम data analysis करते हैं चार सडी भी करते हैं, सारे parameters को देखने के बाद बहुत clear हमारा निस्खर्ष था कि Nifty ने अगर गिरावट की शुरुआत करनी हैं तो Nifty को पहले 12,300 या 12,400 के लेवल को टच करना होगा और वहां से बजार में गिरावट शुरू हो तो बजट का analysis करने के लिए मैं वेट कर रहा था और आज का दिन बिल्कुल वैसा ही साबित हुआ जैसा हमने सोचा था दोस्तों आज शेर बजार में blood bath जिसे हम कहते हैं आज black friday नहीं था, black monday नहीं था, आज black saturday रहा दोस्तों ऐसा कभी-कभी होता है जब stock market saturday को खुलती है जी हाँ, budget का एहतियास एक दिन और शनीवार का आज का दिन था जो हम stock market को खुलते हुए हमने देखा और बजार बिल्कुल लहू लुहान होते हुए, blood blood, ला, thundra street जो capital market की एक common statement है, बहुत ही famous statement है यह कैसे संबब होता है दोस्तों, देखे, अगर आप data को read करना जानते हैं अगर आप अपने charts को ठंक से read कर लेते हैं, अपनी study अच्छे से कर लेते हैं आप sentiments को काबू में पा लेते हैं, अपने education को अगर समझ पाते हैं बज़र के पुराने विशेशक है, बहुत सारे media networks पे आने वाले लोग, social media पे, news channels पे जगह जगह बात हो रही थी कि nifty नया high बनाएगी, nifty यहां से वहां निकल जाएगी nifty 13,000 चुझाएगी, nifty 12,700 चुझाएगी, बट हम बहुत clear थे जैसे ही nifty 12,400 के घर को चुएगी, वो एक supply zone का काम करेगा, वहां से बजार को गिरावर्ट का सिल्षला देखने को मिलेगा दोस्तो आज सुबह की post को आप देख सकते हैं, जब बजार खुलने से पहले मैंने announce कर दिया था कि अगर budget बिलकुल भी बजार के favor में नहीं रहा, तो कम से कम 5-10% की nifty में गिरावर्ट देखने को मिलेगी और 3-3% के आसपर सिगिरावर्ट तो आज ही देखने को मिली है, और दोस्तो अगर आप इतियास में जाएंगे तो आप देखे पाएंगे कि जो budget की rally होती है, कम से कम एक हफते तो रहती ही रहती है और वो rally कभी-कभी एक महीने तक extend हो जाती है तो अगर बज़ार में ये भी देखने को मिला है कि अगर budget से पहले जो pre-budget rally होती है अगर वो 5-10% hike की होती है तो वही rally reverse हो जाती है, अगले एक महीने के लिए वो rally reverse में आयती है, profit booking साट हो जाती है, अगर pre-rally positive रहती है तो after post-budget rally negative रहती है बज़ार में आज get out का सामना क्यों किया, बज़ार में blood watch क्यों किया, ये देख लेते हैं कौन से factors रहे, जिसकी वज़े से हमें ये सब देखने को मिला दोस्तों सबसे बड़ी चीज थी कि बज़ार में शायद हम लोग ये expect कर रहे थे, हम कहें market ये expect कर रही थी कि शायद long term capital gain cracks को हटा दिया जाएगा, जो नहीं हुआ, जो बहुत बड़ा कारण रहा दोस्तों एक और highlight रही कि dividend distribution tax को हटा दिया गया, कितनी बड़ी news थी, कितनी बड़ी news, सभी news channels पे बहुत ही स्वागत किया गया कि breaking news, dividend distribution tax को हटा दिया गया, अपर दोस्तों इसको समझने वाली बात है कि dividend distribution tax का बोज़ अब किसके उपर आ गया है, जो companies आपको dividend पे करती थी ये tax उनके उपर लगता था पहले, अब उनके उपर से इस tax को हटा के, इस tax को transfer कर दिया गया है आपके उपर, जी हाँ, अगर आप ऐसी company में निवेश करते हैं, जो company आपको dividend पे करती है, तो वो dividend distribution tax अब आपको पे करना होगा, आम निवेश को पे करना होगा, जो लोगों क सपोर्ट करते हैं हुए दिखाई देते, ऐसा कुछ भी नहीं था, कि जिसकी वैसे बजार में एक नई तेजी का संकेत दिखाई देता, दोस्तों, हम वैसे ही जो हमारी economy है, वो 4% से नीचे में हैं, और physical deficit का जो अनुमान है, वित्त मंतरी श्री निर्मला सितारमन जी ने य अनुमान लगाया है, कि जो पहले जो physical deficit था, हमारा 3.3% के आसपास का अनुमान था, उसको बढ़ा के 3.8% के आसपास कर दिया गया, मतलब हम वहाँ भी कमजोरी महसूस कर रहे हैं, और हमाई जो पुरानी scheme सुखा करते ही, making in India, making in India वो बहुत जादा अच्छे पैमाने पे अभी तक नहीं सफलो पाई है, जिनके ओपर काम करना होगा, बहुत साए promises कहिए गए हैं, बहुत सारे ऐसे provisions रखे गए हैं, जो आने वाले 3-4 साल में जिनका हमें असर देखने को मिलेगा, तोस्तों, बजार सुप्रीम है, market सुप्रीम है, ये बिल्कुल fact है, और market ने कहा, कि अगर सरकार ये सोच रही है कि हम आने वाले 3-4 साल में growth की पटरी पे आ जाएंगे, तो बजार ने भी कहा कि ठीक है, हम भी slowly, steadily ही race को win करेंगे, हम भी धीरे-धीरे ही पटरी पे आएंगे, तो बजार में profit booking चौध तरफा देखने को मिली, ना ही FIs के लिए बहुत सा sentiments का एक आईना है, हमने हमेशा से सुना है कि market sentiments पे ज़्यादा rules होती है, क्योंकि अगर हमें ज़रा सा भी लगता है कि बजार में कुछ भी गिलावाट, कुछ भी… तो एक्चल में बजार में sentiments बहुत बड़े role play करते हैं, तो आज हमने देखा कि पूरी market का, पूरे निवेशक जगत का जो sentiment था वो negative रहा, लोगों को जो उम्मीदे थी कि long term capital gain tax हटा दिया जाएगा, वो चीज नहीं हुई, लोगों को लग रहा था कि यहाँ, एक और चीज ब आप अपना income कमाते थे, उसके उपर एक tax बेकर थे एक particular slabs के अंदर में, आप उस tax को बचाने के लिए ATC, ATD और बहुत सारी ऐसे provisions होते थे, जहाँ पर अपनी आप investment कर सकते थे, जहाँ पर आपको tax rebates मिलते थे, tax evasion आप कर सकते थे, पहले जहाँ 5 लाग रुपे तक आपक रुपे तक है, उनको कोई tax pay नहीं करना, जो पहले 5 लाग था, उसको बढ़ा के 5 लाग तक कर दिया गया, दूसरा जो tax slab है दोस्तों, 5 लाग से 7 लाग किया गया, जहाँ पे आपको मातर 5% tax देना होगा, पहला slab रहा 5 से 7 लाग, जो आपको 10% tax देना है, पहले उस पे आप 20% tax के दाएरे में वो आते दे, दूसरा slab रहा हमारा 7.5-7 लाग से 10 लाग का, जहाँ पे आपको 15% tax पे करना है, दूसरा हमारा slab रहा 10.5-12.5 लाग का, जहाँ पे हमें 20% tax देना होगा, चोथा हमारा slab रहा 12.5-15.0 लाग रुपे तक की सालाना income पे, जिस पे हमें 25% tax देना buying power वो बड़ेगी, वो बजार में पैसा आएगा, stock market में पैसा आएगा या consumption में पैसा लगाएंगे, economy को circulate करने में वो काम्याब होंगे बट समझने वाली बात क्या है, जो नया tax regime है, अगर आपने जितनी भी investments पहले के regimes में करते थे, पहले के slabs में करते थे, वहाँ पे आपको ATC, ATD और बहुत सा schemes के लाव आपको मिलते थे, नई schemes में आपको ये कोई भी benefits आपको नहीं मिलेंगे, आपको flat आपकी income के उपर में taxations calculate होंगी, ये अभी चर्चा का विश है, इसके उपर काम करना है, इसके उपर हम दुआरार कभी आएंगे, पर हाँ, मोटा-मोटा ये समझा जा रहा हा था कि अगर लोगों के बास पैसा बचेगा, लोगों के बास spending power बड़ेगी, तो शायद वो stock market में भी आएंगे, बड़ ऐसा होता दिखाई दे नहीं रहा है, दोस्तों अगर ऐसा होता तो आज बजार में बाइंग दिखाई दे रही होती है, बड़ चौतरफा, सेंसेक्स के 30 में से 26 शेफ्स रेड में थे आज, दोस्तों दो चीज़े और प्रपोस हैं, एक है IDBA बैंक जिसमें सरकार stake sale करने की बात कर रही है, जिसमें भी government अपना stake बेचेगी और उसके LIC के IPO के भी आने की तैयारी हो सकती है, दोस्तों देखिए, सरकार पैसा इकटा करने के लिए dis investment करती है, जितनी भी सरकारी कंपनियां होती हैं, उनमें अपना stake sale करती है, ठीक है, stake sale करने के मामले में अगर देखें, पिछले साल से अब तक, अब गुल मिलाके 12-15,000 करोड का ही stake sale हुआ है, जबकि इस साल इनका provision है, जो हमारी सरकार ने सोचा है, कि 11-17,000,000 करोड का हम stake sale करेंगे, इसको ये भी नजरिया देखने हैं कि सरकार को अपनी equity बेचनी पड़ रही है, पैसा इकटा करने के लिए मतलब या तो सरकार के पास पैसे की कमी है, या सरकार को बाकी चीजों पे confidence थोड़ा सा कम है, मालू नहीं, इसके उपर थोड़ा सा actually, ये confusion का विशे है, एक धड़ा कहता है, positive है, एक धड़ा इसको negative कहता है, दोस्तों समझने वाली बात है कि बाजार की अगली चाल होगी क्या, 12,400 के उपरी स्थरों से निफ्टी गिरते हुए, आज 11,600 के आसपास बाजार ने टच किया, ये गिरावट का सिलसला आगे भी जारी रह सकता, ये विशलेशन का पिश है, इसमें आपके लिए जो level analysis है, जो market analysis वो करते रहेंगे, दोस्तों एक पुरानी statement है, जो आपने सुनी होगी, कि आपको buy on rumors and sell on news, आज एक बहुत बड़ी news थी, news के उपर sell हो रहा है, अगर आपको लगता है कि इसमें से कोई sector चमतकारी हो सकता है, या multi bagger हो सकता है, आपको बहुत अच्छी returns दे सकता है, तो इस budget को द्वारत से visualization कीजिए, point by point पढ़िए, अभी एक press note आना बागी, हम भी पढ़ेंगे, हम भी इसके visualization करेंगे, उसके बाद देखें किस sector के उपर काम हो सकता है, किस sector में आप long term investment कर सकते हैं, trading के लिए एक अच्छी opportunity थी, जो मंदड़ियें हैं, जो मंदी खेलते हैं, जो short खेलना पसंद करते हैं, उनके लिए बहुत अच्छी opportunity थी, बहुत दिनों से हम कह रहे थे, long करने मालों को मैं कहूंगा, please अभी long करने का market नहीं है, थोड़ा सा analysis कीजिए, study कीजिए, sit back, calm down, बजार कभी नहीं भागया दोस्तो, जब निफ्टी 2000 हुआ करते हैं, वहां से 6000 हुई, 6000 से फिर 2000, 2000 से आज 12000 है, हमेशा leaps and bounce में market बढ़ती है, वैसे ही leaps and bounce में market गिरती भी है, तो market आपको हमेशा opportunity देगी, कभी भी भागती हुई, गाड़ी के पीछे मत भागये, आपको चोट लग सकती है, that could be fatal also, तो इस market में, अगर आपको लगता है, यहां बजार गिर रहा है, बेच के पैसा कमा लें, तो भी खतानाक हो सकता है, अगर बजार ने किसी भी एक अच्छी positive news के ओपर react किया, bounce back आया है, तो आप फिर फ़स तकते हैं, तो इसलिए बजार का अच्छे से analysis कीजिए, अपनी study को देखिए, बजार को थोड़ा calm down होने दीजिए, इस heat को जो news है, कम से कम एक हफता इसको settle होने दीजिए, उसके बाद देखिए, कहाँ पर आपको opportunity मिलती है, उसके बाद यह अपना निवेश कीजिए, यह अपना trading plan बनाई है, और दोस्तों, एक जो golden rule मैं आपको कहना चाहूँआ, कि कभी भी अपनी पूरी capital को trading में मत लगाईए, अपनी capital का सिर्फ 10 से 12 या 15 परसंट पैसे कोई trading में लगाईए, जादा risk appetite है आपका, तो 20-25 परसंट ले लिजिए, उससे जादा trading में मत लगाईए, बाकी capital आपका हमीशा safe होना चाहिए, अच्छी investment opportunities के लिए, और हर गिरावट एक opportunity होती है, मैं इस opportunity की wait कर रहा था फिछे 4 मेने से, और मैं लोगों को कह भी रहा था, मैं अपनी चीज़ें चुनने वाला हूँ, आप अपनी चीज़ें चुनिए, analysis कीजिए, stay safe, trade safe, all the best.